प्रुब के नाम की स्तुती और महिमा होने पाएं आंड़ उडे नामतिर के महिमे उंडावदाग अमारे आधना में प्रिवेश करने के पहले हमारे रिति के अनिसार बाइबिल के वच्चन के अनिसार प्रमेश्वर की आराधना करने के लिए कोशिश करेंगे अमारा प्रमेश्वेर हमारी बातों को सुनने वाला है अमारी बातें शायद शब्दों में नहीं हो या समझने लायक नहीं हो तो भी प्रमेश्वेर हमारी बातों को सुनने वाला है मैं नहीं जानता हूँ आपकी असलियत हालत क्या है करके आपके व्यक्तिक जीवन में या परिवारिक जीवन में किन-किन बातों से आप गुजर रहें करके मुझे मालूम नहीं है लेकिन हम उस प्रमेश्व की आरादना करने के लिए जाते हैं आपकी और मेरी बातों को जो कहरने की या भीतरी भीतर व्यापकुल होके कहरने की जो बाते हैं रोने की बाते हैं उन बातों को हमारी प्रमेश्वर सुनने वाला है कोई-कोई वातावरण में बच्चा रोजाता है बहुत से बच्चे जो है रोने वाले बच्चे हैं आगे थोड़ासा मारेंगे या कुछ हो गया गीर गया चोट लगया है और वो तुरंत रोना शुरु करेंगे जवान लोग भी रोते हैं यह नहीं की जवान लोग रोते ही नहीं अड़े अर्तम इपड़ी अल्ले के वाली बच्चे हैं शायद अबितक आप रोय नहीं है शायद एक दिन आएगा आप रोने का एक मोका आपको आएगा बड़े लोग भी रोते हैं इसका मतलब ये नहीं है रोने वाले जो बड़े बड़े लोग है ओ विश्वास में नहीं है या आत्मिक्ता में नहीं है अप्रभु में नहीं है आइसा नहीं अम लेई ले सकते हैं आप्र शूलीड़े नहीं है उठम्हीं है उप्रभु में ये रोने का मन करता होगा शील्विदमान शूलिलिएल अड़े संधरपंड़िले नाम अपड़ियाग अलुद पुलंब वेंडे कि नहीं है मैं एक गटना को में आपके सामने रखनरिक लिषादा हूं छिस्वेह अ आधि आगम मिरुवति उन्डावद अधिगारम यहां हाजीरा आर उसका बेटा के बारे में पुरा वर्नन किया गिया है इंगे आगारम आगार उडे कुमार नई कुरितुम इंगे तेली वाग एड़द पटिर करद। मैं सारी बातों को मैं आपको समझाने के लिए अहां नई आया हूँ लेकिन मैं खास प्रमेश्विर की बातों को यहां बताने के लिए चाता हूँ यहां एक परिस्तिती है वहां हाजीरा आरूस का बेटा दोनों घर से भगाये गये है और यहां गोर से वच्चन को देख्येगा दोनों जन के जीवन में रोने का एक परिस्तिती है एक बड़ी मावहा है अंगे वर ताय उंड़। अंगे वर ताय उंड़। और एक बालक है अंगे वर महनुम उंड़। वहां एक चोटा व्यक्ती है यो बडा व्यक्ती है अंगे वर सुरुवणुम उंड। वर पेरिय मनसीम उंड। ध्यान से सुनिएगा गवणमाय के लगंगल। उस वचन को आप पहले पढ़िएगा हिंदी में अंद वसनते नाम अपढ़िया हिंदी ले वासी कलाम। पढ़ेंगे पदिनाराद वसनते वासी कलाम। उसका सोलावच्छ। और आप उससे तीर भर के टपे पर दूर जाकर उसके सामने ये सोचकर बैठ गई मुझको लड़के के मृत्यू देखनी ना पड़े तब वो उसके सामने बैठी हुई चिला चिला के रोने लगी। यहां सोला वच्चन के आंकरी में यों लिका है वो बड़े मां के बारे में लिका है चिला चिला के रोने लगी। तोड़ा द्यान से से देखिएगा वस वच्चन को बेटा की हालत को वो देखना नहीं शाती है तनुड़े यह महनुडे निलम है अवल अंगे पार के विरुम्ब विल्लाई उस बेटा को पिलाने के लिए पानी नहीं है अंद कुमारन के अंगे तरुप्ति पड़त्वं पड़ीके अंगे तन्नीर इल्लाई पानी मिलेगा भी नहीं अंगे तन्नीर कड़े पदर के वाईपु मिल्लाई कोई वहां उम्मीद नहीं पानी वहां मिल्ल जानेगा अंगे तन्नीर कड़े के कुड़ीदान यंद विदमान वाईपु गळम अंगे तरिये वुल्लाई जरूर वहां रोने के वाईपु अंगे तन्नीर कड़े की वाईपु मिल्ल जानेगा भी नहीं पानी से क्या अंगे पनीर वहां 17 वक्षन में येवां लिखा है लाड़िखे भी वहां रोते वे वहां प्रमें वहां लिखा है जरूर वहां रोने की बात करके नहीं लिगा लेकिन वहां लड़का अभी उस्प्रका रोने की अवस्था में पड़ा है अउस्वचन से हमको समझी में आता है की वो आनंसे नहीं है बच्चा आनंद में नहीं है अंद वसनति इलेंद नमक्के इपडियाई तेलीवाई तेरीगरद अंद कुलंदे संदोसति निन आले अंगे इल्लै कुछ आवाज़ मुठा रहा है कुलंदे आनन दु अंद पैयन आणावन सत्तमिड़गिराण मारोर जई है अंगे थाय अलगराल बच्चा वहाँ चिला रहा है अंगे कुलंदे आनन दु अंगे सत्तमिड़गिरद क्यों येन उनके लिएक जरूरत है अंगे वर थेवैं उन्ड़ु पानी भीने से उनका जान उनके अंदर चले आएगा उतना बड़ा बात वहां दिखाए पड़ता है 17 वच्चन में यह लिखा है परमेश्वर ने उस लड़के की सुनी और आकर में यह लिखा है कि उसकी आवाज परमेश्वर को सुन पड़ी है मेरे सुनने वाले आज कोई भी क्यो नहो आप बीतरी बीतर कमरा के अंदर या परिवार में किस सालत में पड़ते हैं मुझे मालूम नहीं वास्तों में कोई-कोई आँस बहा के रोने वाले यहां बैठे होंगे मैं आपको बताने के लिए चाहता हूँ आपकी रोने की आवाज को आपकी चिलाने की आवाज को हमारा परमेश्वर सुनने वाला है चाहें आपके रोने के आवाज आपको जरुत को पूरा करने की चकर में क्यों नहीं मेरे लिए ये बातें जरूरत है मुझे ये चाही है इस प्रकार की एक प्रकार की बीतरी बीतर कहरते कहरते रोने की आवाज क्यों नहीं इस बाइबल का प्रमेश्वर आपको सुनने वाला प्रमेश्वर है चाहें पानी जेसे जरुत की ओन हो छोटा हो बढ़ा हो आपके जरुत को पूरा करने के लिए आपको आवाज को सुनके प्रमेश्वर उतर देने वाला है परमेश्वर ने उसकी आखे खोल दी और उसको एक कुवा दिखाई पड़ा तब उसने जाकर थैली को जल से भर कर लड़के को पिलाया आपका प्रमेश्वर आपके जरुनुत को पूरा करने वाला प्रमेश्वर है बस एकी क्वालिफिकेशन है वो एकी योगियत्ता होना चाहिए यह इसमाइल यह हाजिरा का जो बेटा वो कौन है अबरहाम का बेटा है आपके रखामनोडे संदधी बाइबल का वच्चन यह लिखा है तेरा वच्चन में अगर आपढ़ियेगा तेरा वच्चन को पढ़ियेगा तेरा वच्चन में क्या लिखा है पढ़ियेगा तेरा वच्चन को किसका वंस है किसका बीज करके वहां वचन लिका है अबरहाम का बीज अबरहाम का वंस करके वहां वचन बता है आपके अंदर रोने की अगर बात होती है नीगल देव उनड़ ये पुत्तिर के लाग अलगी इन कारियंगल इरक्कुम बोदू मैं विश्वास करता हूँ जितने लोग अमारे कलिसिया में भाग लेने के लिए आये हैं वो सब कोई प्रमेश्वर का बीज है यदि प्रमेश्वर के पास विश्वास रखे यहां जो बैठे हैं जिस परकार हाजिरा का बेटा उस अबरहाम का बेटा है अबरहाम का बीज है तो परमेश्वर उसको आशिष देने के लिए उसकी जर्रत को पूरा करने के लिए दोड़ के चले आया अगे आघार उड़े कुमारन आबरहाम उड़े कुमारन अवन उड़े वित्ता इरिकर बड़ी नाले अंगे देवन उदवी सेवदर के अंगे वोडी वरिगरार एक और घटना को आपके बीश्वर रखने के लिए चाहता हूँ पहले मैंने कहा प्रमेश्वर हमारी सुनने वाला है प्रमेश्वर हमारी बातों को सुनने वाला है अब ये गवर गटना को हम देखनी जा रहे है हमारा प्रमेश्वर हमें देखने वाला है पहले जर्रोत को पूरा करने वाला प्रमेश्वर है अब प्रमेश्वर हमें देखने के द्वारा क्या होत्ता हूँ उसकी आँके उसकी नजर एक व्यक्तिके उपर अगर पढएगा तो क्या मात्ते होने वाली उसको में दिखाने किली जाता हूँ देवनोटिये कंडल वर मनिदने नोक्की पार्कुम पोलु अलोदु देवन वरुवन मीदु कंडोकमाई इरिक्कुम पोलु अवनोटिये वालकेले एन्न नडक्कुम एन्बदे कान्बीक कवरिम्पिकरें वहा रोनी की आवाज को परमेश्वर ने सुना अंदे इड़तिले अंगे देवन अलुगीन सतते केटार यहां ये गट्ना में बतानी केले चाहता हूँ इपवोद नान सुल्ली करदान वरु कारियम् परमेश्वर देखने की द्वारा रोना चले आता देवन काणकीरदी नाले अंगे अलुगय करण्दु वरिकरदी बहारोनीकी आवाज को परमेश्वर ने सुना है अंदे इड़तिले देवन अलुगीन सततते केटार अंदर की गल्ती हमारे अंदर की जो पीचे बुट्ने की बातें पाप की बातें, सारी बातें हमारे आंकों में आंसु को बहा देता है लुका रचिसु समझ चार्ड उसका बाईस अधिया है पत्रस के बारे में यहां पड़ते हैं वचन बताता तीन बार उसने येशु मसी को इनकार किया उसके बाद क्या हुआ मैं आपको बताने के लिक चाहता है वो बार बार इनकार करते जा रहा है कि मैं उस येशु को नहीं जानता हूँ मैं उसके साथ नहीं रहता था करके इनकार करते गया वहां पे 61 वच्चन को पढ़ेंगे लूका उसका बाईस्मा अधिया 61 वच्चन को पढ़ेंगे तब प्रभुने घूमकर पत्रस की ओर देखा बस यहां रुखिएगा घूमके देखने का मतलब क्या हुआ बस सरीर या हमारे हेड हमारे सीर को ऐसे हिलाग करके पीछी देखने की बात है साधारन देखने की बातों को आप जानते होंगे उसमें कुतना फरक नहीं पड़ता साधारन से अम लोग जब रास्ता भी जाते हैं लेकिन वहां परमेशों पूरे धियान लगा करके एक अपने विच्छार के साथ मक्सद के साथ मतलब के साथ वो पत्रस को मुड़ करके घूम करके देख्था अणाल इंद एड़तिले कर्थर तिरुम्बी पार्तार एंड़ु सोल्लूंबोदु अवर ओर कारियत्ति मींट्टमागे अलद ओर कारनत्ति निमित्तमागे ओर सिरत्त एड़त्त अंगे तिरुम्बी पार्करते पार्करों क्यों प्रभुने मुड़ करके देख़्ां एन आंडवर अंगे तिरुम्बी पार्तार पत्रस को एशु मसी को पीच्चे चलने वाला था वो पीच्चे हाटके निकल गया आंडवरे पिन्नाड़े नडपे निन्ट सुन्न दान पेदुरु आंडवरे विट्टि पिन्नों की नडपकरते कांगिरा प्रमेश्वर एशु मसी को चोड़ करके वो पीच्चा चलागिया इसलिए एशु मसी को एक नजर काफी रहा इतने लोग पत्रस को समझाये होंगे मालूम नहीं बाइबल में तो वच्चा नहीं लिखा है पत्रस को समझाये होंगे तुम भी तो थे येशु मसी के साथ लेकिन अभी इनकार करते हो क्यों कोई बताये भी होंगे उसको शाहिए उसके जीवन में उसके चलते कोई परवाह नई उवावोगा जब एशु मसी का घूम करके देखने का एक नजर में उसका मन भी खल गया पढ़ेंगे उस इक्सट वच्चन का आगे पढ़ेंगे इक्सट और बासट वच्चन को भी पढ़ेंगे ज पढ़ेंगेंगे एक्सट वच्चन से और बासट तक पढ़ेंगे आरव तिवंड अवधिरंड वच्चन तक प्रभु कृछल सब्स और वो बाहर निकल कर फूट फूट कर रोया बाहर निकल कर वो फूट फूट के रोने लगा उसका एक नजर काफी है आपके बीतर मन की बातों को पिघालने के लिए वहां रोने की बातों को परमेश्वर ने सुना उसके चलते उसका जरुथ पूरा किया गिया यहां एक व्यक्ती पिच्छा चला गिया उस व्यक्ती को परमेश्वर ने देखा यहां पापी है यह गलत किया है वो पाप करके वहां बैटा है उसको यह शुना देखा वो एक नजर उसके जीवन में रोने रोने को कर दिया आज इसलिए प्रुभव अमारे बीच में आया है आगवे इंद वेले देवन नम्मत ले इपड़ी आया कड़ंद वंदर करा आपकी जर्वत को पूरा करने के लिए आपकी बातों को सुनने के लिए आया है उसके चलते आप रो रो करके प्रभु येश्व के पास आने के लिए उसका नजर काफी है आई हम सब कोई खड़े हो जाएंगे